Hello everyone, welcome back. आज आप एस को pronounce करने के सारे नियम सीखने वाले हैं, क्योंकि जब हम कोई लैंग्वेज सीखते हैं तो उस लैंग्वेज के वर्ड्स का pronunciation भी बहुत मायने रखता है कि हमें उस लैंग्वेज के वर्ड्स को सही से pronounce करना आना चाहिए। तो आज हम एस को pronounce करने के नियम क्यों सीखेंगे, क्योंकि एस के भी mainly थ्री प्रोनाउंसिएशंस होती हैं। एस को स भी pronounce किया जाता है, ज़ भी pronounce किया जाता है और श भी pronounce किया जाता है। तो आज की video में आपकी ये कन्फ्यूजन दूर होने वाली है कि कब एस को ज़ pronounce करें, कब स pronounce करें और कब श pronounce करें। तो चलिए शुरू करते हैं video को। सबसे पहले हम जानेंगे कि एस का pronunciation ज़ कब होता है। तो इसका नियम है कि जब शब्द के अंत में यानी किसी भी वर्ड के लास्ट में एस हो और उससे पहले ये सारे लेटर्स हों। कौन कौन से लेटर्स हैं देख लेते हैं एक बार। B E G double G, G E I E और डबल ई ओ ई और वाई हो और उसके बाद एस हो, तब S ka ucharan यानी एस का pronunciation ज़ होगा। फॉर एग्जांपल एक वर्ड है ट्राइब्स। ट्राइब्स, इसकी स्पेलिंग है T R I B E S. तो बी ई के बाद एस आया है तो यहाँ पर एस को ज़ pronounce करेंगे, स pronounce नहीं करेंगे। तो इसकी सही pronunciation होगी ट्राइब्स, और ट्राइब्स मीन्स होता है जनजातियाँ। नेक्स्ट वर्ड है बैग्स। बैग्स, यहाँ पर भी जी के बाद एस आया है तो इसे बैग्स बोलेंगे, बैग्स नहीं बोलेंगे। सही pronunciation होगा bags. Next word is eggs. Eggs, यहाँ पर भी डबल जी के बाद एस आया है। नेक्स्ट वर्ड इज सेजेस, यहाँ पर भी आप देख सकते हैं जी ई के बाद एस आया है, इसलिए यहाँ पर भी एस को ज़ pronounce करेंगे, स pronounce नहीं करेंगे। तो सही pronunciation होगा सेजेस, और सेजेस मीन्स होता है साधु। सेज मीन्स होता है साधु और सेजेस प्लूरल है। नेक्स्ट वर्ड है एजेस, इसमें भी जी ई के बाद एस आया है। नेक्स्ट स्टोरीज, इसमें भी आई ई के बाद एस आया है, तो जब भी आई ई के बाद एस होगा उसे ज़ pronounce करेंगे। स्टोरीज मीन्स होता है कहानियाँ। नेक्स्ट रुपीज़, इसमें डबल ई के बाद एस आया है, जैसा कि यहाँ बताया था हमने नियम में डबल ई के बाद एस आया है तो इसे भी ज़ pronounce करेंगे, तो सही pronunciation होगा rupees. Next word is heroes, इसमें भी देखिए ओ ई आया है, यहाँ पर ओ ई बताया था हमने, तो ओ ई के बाद एस आया है तो इस एस को भी ज़ pronounce करेंगे, तो सही pronunciation होगा हीरोज़, हीरोज़। नेक्स्ट वर्ड है rays, R A Y, Y के बाद एस आया है इसलिए इसे पढ़ेंगे रेज, इसे रेस नहीं पढ़ेंगे, रेज पढ़ेंगे, और रेज मीन्स होता है किरणें।
नेक्स्ट देखते हैं कि एस को स कब pronounce करेंगे। तो इसका नियम है जब शब्द के अंत में यानी किसी भी वर्ड के लास्ट में आ, ये सारे लेटर्स हों, जैसे F, P, K E, G H T, P E, T E हो और उनके बाद एस लगा हो, तब S ka ucharan सा होता है। यानी इन सारे लेटर्स के बाद अगर एस आया है तब एस को स pronounce करेंगे। एग्जाम्पल देख लेते हैं, जैसे hoofs, H double O F के बाद एस आया है तो इसे हूफ्स पढ़ेंगे और हूफ कहते हैं खुर को, हूफ्स प्लूरल है यहाँ पे। नेक्स्ट वर्ड है रूफ्स, यहाँ पर भी एफ के बाद एस आया है और रूफ मीन्स होता है छत और रूफ्स प्लूरल वर्ड है। नेक्स्ट वर्ड इज़ चिप्स, यहाँ पे भी आप देख सकते हैं कि पी के बाद एस आया है तो इसे चिप्स यानी पी के बाद जो एस आया है उसे स pronounce करेंगे, तो सही pronunciation है chips. Next lips, L I P के बाद एस आया है तो इसे भी स pronounce करेंगे। नेक्स्ट वर्ड है जोक्स, यहाँ पर भी आप देख सकते हैं के ई के बाद एस आया है। नेक्स्ट है नाइट्स, यहाँ पर भी आप देखिए एन आई के बाद जी एच टी आया है, जैसा कि यहाँ पे बताया गया था जी एच टी के बाद एस आया है इसलिए इसे पढ़ेंगे नाइट्स, यानी एस को स pronounce करेंगे और नाइट मीन्स होता है रात और नाइट्स मीन्स रातें। नेक्स्ट वर्ड है राइट्स, यहाँ पे भी R I G H T के बाद एस आया है तो इसलिए भी यहाँ पर एस को स pronounce करेंगे, तो सही pronunciation होगा राइट्स। राइट्स मीन्स होता है अधिकार। नेक्स्ट वर्ड है होप्स, यहाँ पे भी आप देखिए H O P E S है, यहाँ पर मैं बताया था मैंने कि पी ई के बाद भी जब एस होगा तो उसे भी स pronounce करेंगे। तो होप मीन्स होता है उम्मीद और होप्स मीन्स उम्मीदें, आशाएं। नेक्स्ट वर्ड है रोप्स, यहाँ पर भी आप देख सकते हैं आर ओ पी ई के बाद एस आया है इसलिए इसका सही pronunciation होगा रोप्स और रोप्स मीन्स होता है रस्सियाँ। नेक्स्ट वर्ड है काइट्स, के I T E के बाद एस आया है इसलिए यहाँ पर भी एस को स pronounce करेंगे, यानी इसका सही pronunciation होगा काइट्स। एस का तीसरा pronunciation होता है शाह, तो एस को शाह कब pronounce करते हैं, चलिए उसका रूल देख लें। जब भी एस किसी भी शब्द में एस हो या फिर डबल एस हो और उसके बाद आई ए हो या फिर आई ओ एन हो, तब एस की ध्वनि श होती है। कहने का मतलब है जब भी किसी वर्ड में एस के बाद आई ए आए या फिर आई ओ एन आए या फिर डबल एस के बाद आई ए आए और या फिर आई ओ एन आए, तब एस को श pronounce करेंगे। फॉर एग्जाम्पल एक वर्ड है एशिया, यहाँ पर भी एस के बाद आई ए आया है तो इसे यहाँ पर एस को श पढ़ेंगे।
स नहीं पढ़ेंगे, तो इसका करेक्ट Pronunciation होगा एशिया, इसे एशिया नहीं पढ़ेंगे और एशिया एक कॉन्टिनेंट का नाम है। नेक्स्ट वर्ड है रशिया। यहाँ पर भी डबल एस के बाद आई ए आया है तो यहाँ पर भी एस को शा पढ़ेंगे। नेक्स्ट वर्ड इज़ पेंशन। यहाँ पर एस आई ओ एन आया है, सिंगल एस के बाद आई ओ एन आया है तो इसे पेंशन पढ़ेंगे, यानी यहाँ पर भी s ka pronunciation शा होगा। नेक्स्ट है मेंशन। यहाँ पर भी सिंगल एस के बाद आई ओ एन आया है तो इसे भी मेंशन नहीं पढ़ेंगे बल्कि मेंशन पढ़ेंगे और करेक्ट Pronunciation होगा मेंशन, और मेंशन मीन्स होता है हवेली। नेक्स्ट वर्ड है प्रोफेशन। यहाँ पर डबल एस के बाद आई ओ एन आया है तो इसलिए यहाँ पर भी एस को श pronounce करेंगे, तो इसका करेक्ट Pronunciation होगा प्रोफेशन। इसे प्रोफेशन नहीं पढ़ेंगे, प्रोफेशन पढ़ेंगे और इसका मतलब होता है पेशा या व्यवसाय। नेक्स्ट वर्ड है अग्रेशन। यहाँ पर भी डबल एस के बाद आई ओ एन आया है तो इसे भी अग्रेशन पढ़ेंगे, अग्रेशन नहीं पढ़ेंगे और अग्रेशन मीन्स होता है हमला। नेक्स्ट वर्ड है सेशन। इसमें भी डबल एस के बाद आई ओ एन आया है तो इसका करेक्ट Pronunciation होगा सेशन। कई लोग सेशन बोल देते हैं जो बिल्कुल गलत Pronunciation है।